वही व्यक्ति राज करेगा जो बाबा साहब द्वारा लिखित भारतीय संविधान को पूर्ण रूप से मानने वाला होगा, जो महिला पुरुष में कोई भेद नहीं करेगा, जो जाति और धर्म के नाम पर आतंक नहीं मचाएगा। इस देश के अंदर वही व्यक्ति राज स्थापित करने वाला होगा। कि ये कल के बच्चे क्या इस देश की व्यवस्था को चलाएंगे, ये उनके लिए भी है कि साथियों हम तो फकीरी मिजाज रखते हैं, अपनी ठोकरों में ताज रखते हैं। कल की परवाह भीम आर्मी के लोग नहीं करते दोस्तों, भीम आर्मी के लोग तो अपनी मुट्ठी में आज रखते हैं।
जहां अनुशासन नहीं वहां शासन नहीं, और जहां शासन नहीं वहां व्यवस्था नहीं, जहां व्यवस्था नहीं वहां किसी प्रकार की कोई कारगुजारी नहीं, कोई इंसान नहीं, कोई कुछ नहीं। तो निवेदन है सब लोगों से कि अनुशासन बना के रखें। फूले साहब अंबेडकर की विचारधारा को स्थापित करने वाले, सही में समानता का एहसास करा देने वाले, जिस युग पुरुष की आज जयंती है, मान्यवर साहब कांशीराम साहब को अपना आदर्श, अपना गुरु मानते हुए वे बहुजन समाज में जन्मे वो सभी महापुरुष जिन्होंने भारत में पैदा होकर या विश्व में पैदा होकर इंसानियत की बात की, समानता की बात की, एकता अखंडता की बात की, ऐसे तमाम गुरुओं महापुरुषों को नमन करता हूं, नतमस्तक करता हूं। मैं शुक्रिया अदा करता हूं यहाँ पर मौजूद बैठे प्रत्येक भाई का, प्रत्येक बहन का, अपने बुजुर्गवार का, कि वो इस आंदोलन में, इस गरीबी के आंदोलन में, या एक गरीबों के आंदोलन में, जो आंदोलन कभी बुद्ध ने चलाया, कभी सतगुरु रैदास ने चलाया, कभी गुरु नानक कबीर ने चलाया, कभी गुरु घासीदास ने चलाया, इस आंदोलन को मजबूत करने के लिए आज दिल्ली की सरजमी पर आए हैं और अपना महत्वपूर्ण समय यहाँ पर दिया। सभी का शुक्रिया अदा करता हूँ, विशेष शुक्रिया करता हूँ। दिल्ली के तमाम साथियों का नाम नहीं लूंगा क्योंकि कुछ नाम छूट जाते हैं तो कहते हैं भैया हमारा नाम नहीं लिया। भीम आर्मी का AAJAD SAMAJ PARTY के वह अन्य बहुजन सामाजिक संगठनों के उन सभी कार्यकर्ताओं का जिन्होंने ये कार्यक्रम ऑर्गेनाइज किया और इसे बहुत ही सुसज्जित तरीके से चलाने का काम किया।
आज का मौजूदा परिवेश समझिए क्या है। वो परिवेश जो बाबा साहब अंबेडकर ने भारतीय संविधान को लिख करके तोड़ा, जिस सामंती व्यवस्था को चोट दी, जिस जातिवादी व्यवस्था को चोट दी, उस परिवेश को आज पुनः खड़ा कर दिया जा रहा है राजनीति के नाम पर। जिस परिवेश को मान्यवर कांशीराम साहब ने
तोड़कर चकनाचूर किया और यह बताया कि राजनीति किसी के बाप दादा की जागीर भारत में नहीं है। राजनीति किसी की जागीर है तो जनसंख्या वाले लोगों की जागीर है। अगर जो जनसंख्या की आबादी में ज्यादा वाले लोग हैं वो एक बार भी एकजुट हुए तो न्याय की आवाज को मजबूत कर सकते हैं, इस देश के अंदर इस देश की व्यवस्था को बदल कर रख सकते हैं। ये साहब कांशीराम साहब ने बताया। लेकिन हम लोग कम सुधरने वाले लोग हैं, क्योंकि हमारे इतिहास में कहीं ना कहीं भीमा कोरे गांव भी हुआ है, हमारे इतिहास में वो चमार रेजिमेंट भी रही है जिसने आज़ादी के समय अंग्रेजों का साथ छोड़ करके सुभाष चंद्र बोस का साथ दिया। हम वही लोग हैं जो इस देश की गंदी नालियां साफ करते हैं। हम वही लोग हैं जो इस देश की टट्टी, लैट्रिन, यहाँ तक कूड़ा करकट जो भी गंदी चीजें हैं उन सबको साफ करते हैं। लेकिन अफसोस, अफसोस है, मैं अफसोस भी करता हूं, किस लिए कि उस आबादी के लोग, सबसे ज्यादा बड़ी आबादी के लोग, जिनके इस देश में वो महापुरुष रहे हैं जिनका लोहा माना जाता है, जिनके आंदोलन को बार बार कुचला गया, पिछले 5000 साल में ना जाने कितनी बार इनके आंदोलन को कुचला गया, वो आंदोलन कुचल नहीं पाए। उस कुल के लोग, उस समाज के लोग सोए रहते हैं। मैंने पहले कहा बुरा मत मानिएगा, बिल्कुल सोए रहते हैं। अगर सोए ना रहते तो मुझे ये बताइए, इतनी बड़ी बड़ी घटनाएं देश में होती है। बाबा साहब अंबेडकर आए चले गए, फूले पेरियार आए चले गए, साहू जी महाराज आए चले गए, मान्यवर साहब कांशीराम साहब आए चले गए। क्या हम लोग जागे हुए लोग हैं? दिल पर हाथ धरकर सोचिएगा, क्या हम जागे हुए लोग हैं? जब से दिल्ली में आता हूं सिर्फ एक बात कहता हूं, दूसरी बात नहीं कहता। एक बात कहता हूं कि सिर्फ 500 लोग दिल्ली के इकट्ठे हो जाएं, पूरे देश में होने वाली प्रत्येक घटना की आवाज दिल्ली जंतर मंतर पर खड़े होकर उठाएं। हम देखते हैं इस देश से ये होने वाली घटनाएं कम क्यों नहीं होती। आवाज नहीं उठ पाती, बिल्कुल नहीं उठ पाती। ये करना पड़ेगा, जागना पड़ेगा हम लोगों को। आज नहीं तो कल जागोगे। याद करो अपना इतिहास, वो इतिहास याद करो जब घरों से बेटियों को उठा कर ले जाया जाता था। वो इतिहास याद करो जब पूरे दिन मजदूरी कर कर शाम को रोटी के नाम पर सूखी रोटी मिला करती थी। वो इतिहास याद करो जब पानी तक पीने नहीं दिया जाता था। भूल गए वो इतिहास, याद करो। वो व्यवस्था पुनः स्थापित होने जा रही है। अगर नहीं देख पा रहे तो देखो, इलाहाबाद के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और वहां पर अखबार में लिख दिया जाता है इस देश को एक विशेष वर्ग का राष्ट्र बनाया जाएगा, एक वर्ग के व्यक्ति को वोट डालने का अधिकार नहीं होगा। ऐसा क्यों? ये भारत अखंड भारत है, ये भारत प्रत्येक धर्म के व्यक्ति का भारत है, इसमें प्रत्येक धर्म को मानने वाला रहेगा। और BHIM ARMY के लोग जब तक हैं प्रत्येक धर्म के व्यक्ति की रक्षा करने की जिम्मेदारी भी है।
लेकिन मैं पूछना चाहता हूं, साहब कांशीराम साहब ने भी कहा था कि अपनी ताकत दिखाओ, संसद के बाहर इतने लोग इकट्ठा करो कि संसद में बैठे लोग बहरे हो जाए। ये काम भीम आर्मी ने दिल्ली में किया या नहीं किया? हाथ खड़े करके बताइए, किया या नहीं किया? सतगुरु रविदास आंदोलन में किया था ना, 2 अप्रैल को किया था ना, CNRC में ताल ठोकी थी या नहीं ठोकी थी? बिल्कुल ठोकी थी। लेकिन मैं ये भी पूछना चाहता हूं कि बाबा साहब अंबेडकर ने भी कहा था कि जाओ अपने घर की दीवारों पर लिखो कि हम इस देश के शासक हैं। ये बाबा साहब अंबेडकर ने भी कहा। वो काम हमने कितनी बार किया, कितनी बार हमने सोचा, कब कब हम सोचते हैं कि इस अपनी घर की दीवारों पर जाकर कब हम लिखेंगे कि हम इस देश के शासक हैं। कब सोचते हैं? नहीं सोचते। हम मस्त हैं, हम मस्त हैं, टीवी और बीबी में मस्त हैं। हाथरस होता है हम चुप रहते हैं, उन्नाव होता है हम चुप रहते हैं, ना जाने कितनी घटनाएं होती है, आजमगढ़ होता है हम चुप रहते हैं, दिल्ली होता है हम चुप रहते हैं। क्यों, किस लिए? कोई बाहर से आएगा या कोई शक्ति आएगी तुम लोगों को बचाने, तुम लोगों को राज कराने कोई दूसरा आएगा? नहीं। अगर रोटी खाना चाहते हो तो कमाने की आदत डालनी पड़ेगी, कमाना चाहते हो तो सोचने की आदत डालनी पड़ेगी, और अगर सोचना चाहते हो तो पढ़ने की आदत डालनी पड़ेगी। अगर ये आदत नहीं डाल सकते ना तो समझ लीजिए, ये आदत नहीं डाल सकते तो समझ लीजिए, वो जो जूता 5000 साल की गुलामी के बाद बाबा साहब अंबेडकर ने उतार कर नीचे पटका था, वो जूता फिर से सिर पे आने वाला। या ओबीसी समाज के लोग भी होंगे। मैं उनसे भी पूछता हूं, जब इस देश में मंडल कमीशन की लड़ाई हुई और विरोधियों ने कमंडल की लड़ाई शुरू की, तो आज वो सारा ओबीसी समाज क्यों खड़ा है? वो ओबीसी समाज क्यों नहीं पूछता कि आर्टिकल 340 का क्या क्या मतलब है? नहीं पूछ पाएगा, लिख कर देता हूं, नहीं पूछ पाएगा, क्योंकि पढ़े लिखे लोग आज भारत में बेवकूफ बने हुए हैं, सिर्फ आडंबर के नाम पर, RAJNITI के नाम पर, अपने स्वार्थ के नाम पर इंसानियत का गला घोटे हुए हैं। ये 1585 की जो लड़ाई है, बाबू जगदेव प्रसाद कुशवाहा ने कहा था कि 100 में 90 शोषित और 90 भाग हमारा है। बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था 15 छोड़ और 85 जोड़। हम नहीं सुधर पाए, हम नहीं सुधर पाए। फिर एक व्यक्ति खड़ा हुआ, उसने फिर कहा, छाती ठोक कर कहा, मूछों पर ताव देकर कहा, डंके की चोट पर कहा, खड़े होकर कहा। नाम जानते उसका क्या? ऐसा नहीं, कानों तक मेरे तो आवाज आनी चाहिए ना। जब वो व्यक्ति खड़ा होकर ताल ठोक रहा है, समाज का फर्ज नहीं बनता, बाबा साहब को मानने वालों का फर्ज नहीं बनता, संत कबीर गुरु नानक देव महर्षि वाल्मीकि के मानने वालों का फर्ज नहीं बनता, बुद्ध के मानने वालों का फर्ज नहीं बनता कि उस व्यक्ति के साथ कंधे से कंधा लगाकर तन मन धन के साथ खड़े हो जाए और आवाज उठाए, फर्ज नहीं बनता।
बनता है फर्ज, बिल्कुल बनता है फर्ज। ये जो लोग यहाँ हैं, अगर सिर्फ ये लोग ठान ले किस देश की व्यवस्था परिवर्तित करनी है, तो मैं लिख कर देता हूं, अगले 5 साल में इस देश की सबसे बड़ी कुर्सी पर किसी का राज स्थापित होगा तो बाबा साहब अंबेडकर के लोगों का राज स्थापित होगा, मैं लिख कर दे सकता हूं। मैं तो शुक्रिया अदा करता हूं बाबा साहब अंबेडकर का कि भारतीय संविधान में आर्टिकल 19 लिख करके उन्होंने मुझ जैसे व्यक्ति को बोलने की आज़ादी दी, चीखने की आज़ादी दी, और यह भी कहा कि जब जब कहीं गलत हो पूरी ताकत से खड़े हो, लोगों को सिखाओ, बहनों को सिखाओ, बोलना सिखाओ, लड़ना सिखाओ, संवैधानिक लड़ाई सिखाओ, और उन लोगों को हमेशा के लिए बैकफुट में धकेल दो जो इस देश की, समाज की, इस कौम की व्यवस्था को छिन्न भिन्न करना चाहते हैं। ये प्रयास करेंगे, बिल्कुल करेंगे। फूले साहब अंबेडकर के लोग हैं, साहब बाबा साहब अंबेडकर के लोग हैं, साहब मान्यवर काशीराम साहब के लोग हैं। काशीराम साहब को तो जानते हैं ना, जिनकी जयंती है। दीना भाना साहब ने सिर्फ एक किताब दी थी जिसका नाम एनिहिलेशन ऑफ कास्ट था। उस किताब को पढ़कर बाबा साहब अंबेडकर, माफी चाहूंगा, उस किताब को पढ़कर मान्यवर साहब काशीराम साहब ने इस देश के अंदर बहुजन मूवमेंट का ऐसा झंडा गाड़ दिया कि वो किसी पर खत्म नहीं हो पा रहा। अगर कहीं कमी आ रही है तो हमारी एकजुटता की कमी आ रही है। ये अगर एकजुटता एक बार हुई तो समझिए एक बाबा साहब अंबेडकर ने लाखों करोड़ों लोगों की आजादी का मार्ग खोल दिया था। आज तो इतने बाबा साहब अंबेडकर बैठे हैं कि अगर एक बार मौका मिला, एक बार मौका मिला तो इस देश की सारी उन्नति के रास्ते एक झटके में खोल दिए जाएंगे, बिल्कुल खोल दिए जाएंगे। मुझे पूरी उम्मीद है जितने साथी यहाँ आए हुए हैं सब लोग आज के बाद फूले साहब अंबेडकर की विचारधारा को स्थापित करने के लिए, सभी धर्मों का सम्मान करते हुए अपनी लड़ाई को मजबूत करने के लिए, ये जो गैर बराबरी भारत के अंदर स्थापित है इसके गैर बराबरी को खत्म करने के लिए, सबको बराबरी का अधिकार दिलाने के लिए, महिला सुरक्षा के लिए, जात पात के नाम पर होने वाली जो एट्रोसिटी है उनको खत्म करने के लिए कंधे से कंधा मिलाकर खड़े होंगे। और यहाँ से जब जाएंगे तो एक प्रण लेकर जाएंगे कि अब इस देश के अंदर वही व्यक्ति रहेगा, वही व्यक्ति राज करेगा जो बाबा साहब द्वारा लिखित भारतीय संविधान को पूर्ण रूप से मानने वाला होगा, जो महिला पुरुष में कोई भेद नहीं करेगा, जो जाति और धर्म के नाम पर आतंक नहीं मचाएगा। इस देश के अंदर वही व्यक्ति राज स्थापित करने वाला होगा, वही व्यक्ति राज स्थापित करने वाला होगा। ये आप सब लोग यहाँ से प्रण लेकर जाएंगे।
चंद लाइनों से अपनी बात खत्म करूंगा। लाइनें बहुत पुरानी हैं, हर मीटिंग में कहता हूं, दिल्ली में भी 100 बार बोल चुका हूं, आज फिर कह रहा हूं, ये लाइनें भाई CHANDRASHEKHar आजाद जी को समर्पित है, क्योंकि हम लोग ऐसे ही लोग हैं साथियों, हम तो फकीरी मिजाज रखते हैं, अपनी ठोकरों में ताज रखते हैं। ये उन लोगों के लिए भी है जो चीख चीख कर ये कहते हैं कि ये कल के बच्चे, जो चीख चीख कर ये कहते हैं कि ये कल के बच्चे क्या इस देश की व्यवस्था को चलाएंगे, ये उनके लिए भी है कि साथियों हम तो फकीरी मिजाज रखते हैं, अपनी ठोकरों में ताज रखते हैं। कल की परवाह BHIM ARMY के लोग नहीं करते दोस्तों, BHIM ARMY के लोग तो अपनी मुट्ठी में आज रखते हैं, अपनी मुट्ठी में आज रखते हैं। जय भीम।